नीतीश कुमार दिल्ली में हैं, लेकिन दोनों दलों के बीच में जो सामंजस्य की कमी है उसी का नतीजा है कि नीतीश कुमार को अब तक न तो नरेंद्र मोदी और न ही अमित शाह ने मुलाकात के लिए बुलाया या फिर समय दी कि भारतीय जनता पार्टी को उसकी औकात बताई जाए और इसके लिए उन्हें नीतीश कुमार और नायडू यानी नानी की जरूरत होगी। ममता बनर्जी का प्लान पूरी तरह से चाक चौबंद प्लान है और इसके लिए उन्होंने लालू प्रसाद से लेकर के कांग्रेस तक को, इसके अलावे देश के अलग-अलग गैर भाजपाई दल हैं उनसे भी वो बातचीत कर चुकी हैं। नीतीश कुमार और नायडू ये दो ऐसे शख्स हैं जिनके कंधे पर केंद्र की सरकार चल रही है। भारतीय जनता पार्टी के अपने दम पर 240 सांसद हैं, जो कि एनडीए घटक दलों को मिलाकर के ये दो सौ बानवे होते हैं। दो सौ बहत्तर की जरूरत है और उसमें नीतीश और नायडू अलग हो जाते हैं तो ये सरकार गिर जाती है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका। Bharat Live देख रहे हैं और मुद्दा गरम है हम लेकर के आए हैं। मुद्दा काहे गरम है हम आपको बताते हैं कि नीतीश कुमार दो दिवसीय प्रवास पर दिल्ली गए हैं और दिल्ली में नीतीश कुमार के जाते ही कई मुद्दे सामने नजर आने लगे हैं। आपको याद होगा कि वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर के नीतीश कुमार ने समर्थन किया था, लेकिन उनके समर्थन के पीछे की जो कहानी है वो कहानी अब एक अलग ही रूप लेने लगी है। हम बताते हैं आपको, लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि नीतीश कुमार दिल्ली में हैं। अभी तक उनकी मुलाकात किसी भी भारतीय जनता पार्टी या एनडीए के किसी वरिष्ठ सदस्य से या पार्टी के नेताओं से नहीं हुई है। अब तक नीतीश कुमार अपने ही लोगों के बीच में घूम रहे हैं। हमने खबरों में आपको बताया था कि कल नीतीश कुमार अपने जो दो करीबी हैं, एक ललन सिंह और दूसरे संजय झा, इन दोनों के आवास पर गए थे, घूम फिर रहे थे और इसी बीच में कई लोगों से उनकी बातचीत भी हुई। उनके पार्टी के कार्यकर्ता और पदाधिकारी के साथ साथ सांसद उनसे बारी बारी करके मिले भी हैं। ये सब बातें हो रही हैं, लेकिन ये प्रक्रिया तो यहाँ पटना में भी हो सकती थी। नीतीश कुमार के दिल्ली जाने का मतलब और मकसद कुछ और था, लेकिन उन सारी बातों के साथ साथ अब एक मामला बहुत पेचीदा और फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। जिस खुशी से और जिस स्वीकारोक्ति से कहिए कि नीतीश कुमार ने वन नेशन वन इलेक्शन का समर्थन किया था, आज भी समर्थन कर रहे हैं, लेकिन इसके पेंच को नीतीश कुमार अच्छी तरह से जानते थे कि ये इतना आसान नहीं होगा, इसलिए इसके समर्थन देने और न देने का बहुत कुछ होता नहीं है। हालांकि विपक्ष और विरोधियों ने जमकर इसका विरोध भी किया था। अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है कि भारतीय जनता पार्टी भी ये बात समझ रही है कि वो आंकड़ों में कहीं ना कहीं थोड़ा पिछड़ रही है, इसलिए एक एक कदम फूंक करके रखना होगा। यही बात है कि भारतीय जनता पार्टी ने वन नेशन वन इलेक्शन, और उससे पहले आपने देखा होगा कि महिला आरक्षण बिल को कैसे पास करा लिया था जब पूर्ण बहुमत में थी। हालांकि ये भी पास हो सकता था, लेकिन इसको कमेटी को सौंप दिया गया, इसके लिए कमेटी बनाई गई और कमेटी बना करके देश में जो चुनाव है उसके सिस्टम को बदलने की बात की गई और कहा गया कि ये सिस्टम बदलने से देश में लोगों का, आम जनता का गाढ़ी कमाई का पैसा जो है वो बचाया जाएगा। खैर, इस पर भी हमने कई खबरें आपको करके दिखाई। सबसे पहले आपको याद होगा कि हमने वन नेशन वन इलेक्शन की बात भी की थी। हमने ये भी बताया था कि परिसीमन होगा, परिसीमन के बाद क्या कुछ होगा, 2028 के बाद क्या होगा, ये सभी चीज़ें हमने आपको बताई थी। लेकिन अब जो हमारे सामने वन नेशन वन इलेक्शन का जो एक ड्राफ्ट आ गया है, इस ड्राफ्ट के बाद अब इस पर चर्चा शुरू हुई। हालांकि इसको सदन में पेश करना था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को ऐसा लगा कि वो सदन में इसे पास कराने में असफल रहेगी। विरोध को देखते हुए उसे जेपीसी को सौंप दिया गया। अब जेपीसी इस मामले पर लोगों के विचार ले रही है, अलग अलग बातें की जा रही है, तो इसके साथ साथ कई संशोधन भी सामने नजर आने लगे हैं। 18 बदलाव की बातें अब तक सामने आई हैं। इसके अलावा आपको यह भी पता है कि वक्फ बोर्ड वाला बिल भी अटका हुआ है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं और इन बढ़ती हुई मुश्किलों में नीतीश कुमार का ग्राफ थोड़ा थोड़ा ऊपर होता जा रहा है। नीतीश कुमार दिल्ली में हैं, लेकिन दोनों दलों के बीच में जो सामंजस्य की कमी है उसी का नतीजा है कि नीतीश कुमार को अब तक न तो नरेंद्र मोदी और न ही अमित शाह ने मुलाकात के लिए बुलाया या फिर समय दिया। ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि मामला कितना गंभीर होगा। नीतीश नायडू और ममता बनर्जी के पाले में गेंद आ गई है। एक तरफ ममता बनर्जी को लेकर के हमने आपको बताया था कि ममता बनर्जी चाहती हैं कि भारतीय जनता पार्टी को उसकी औकात बताई जाए और इसके लिए उन्हें नीतीश कुमार और नायडू यानी नानी की जरूरत होगी। ममता बनर्जी का प्लान पूरी तरह से चाक चौबंद प्लान है और इसके लिए उन्होंने लालू प्रसाद से लेकर के कांग्रेस तक को, इसके अलावे देश के अलग अलग गैर भाजपाई दल हैं उनसे भी वो बातचीत कर चुकी हैं। कई ऐसी स्थितियां पैदा हुई जिसमें भारतीय जनता पार्टी के ऊपर आरोप भी लगे कि वो दबाव बना रही है ममता बनर्जी पर कि वो इस तरह के प्रयास को बंद करें। लेकिन इन सारी बातों के साथ साथ नीतीश कुमार और नायडू ये दो ऐसे शख्स हैं जिनके कंधे पर केंद्र की सरकार चल रही है। अब आंकड़ा जो है 240 और 241 का है, यानी भारतीय जनता पार्टी के अपने दम पर 240 सांसद हैं, जो कि एनडीए घटक दलों को मिलाकर के ये दो सौ बानवे होते हैं। दो सौ बहत्तर की जरूरत है और उसमें नीतीश और नायडू अलग हो जाते हैं तो ये सरकार गिर जाती है। तो दूसरी तरफ इतने ही लोगों की जरूरत है जो कांग्रेस के नेतृत्व में एनडीए गठबंधन चल रहा है, जिसमें ममता बनर्जी का भी सपोर्ट है और बाकी के गैर भाजपाई दलों का सपोर्ट है, वो भी उसी जगह पर आकर के खड़े हैं जहां नीतीश कुमार और नायडू का समर्थन यदि मिल जाता है तो सरकार इंडिया गठबंधन की, एनडीए गठबंधन की जगह पर बन जाएगी। इन्हीं सब सवालों के घेरे में नीतीश कुमार दिल्ली में है और दिल्ली में कई तरह की बातें चल रही हैं। एक तरफ कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार कहीं नहीं जा रहे हैं, लेकिन नीतीश कुमार कब कहाँ चले जाएं ये कहना बड़ा मुश्किल होता है। खैर, इन सारी बातों के साथ साथ जो वर्तमान परिस्थिति बनी है, एक देश एक चुनाव का असली गेम जो है अब शुरू हुआ है। रिपोर्ट में 18 संशोधन की 18 बदलाव की जरूरत महसूस की गई है, जिसमें मुख्य बदलाव काफ़ी गंभीर हैं। संविधान में संशोधन करना पड़ेगा और संविधान में संशोधन अगर नहीं किया गया और किया भी गया तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार और नायडू अगर उसमें संतुष्ट नहीं है तो नरेंद्र मोदी की कुर्सी यानी प्रधानमंत्री की कुर्सी खतरे में है। ये हम क्यों कह रहे हैं, तो संशोधनों के 18 संशोधनों को लेकर के जिस तरह से रामनाथ कोविंद कमेटी की रिपोर्ट सामने आई थी, उस रिपोर्ट के बाद से ये कहा जाने लगा था कि इस देश में एक देश एक चुनाव की जो अवधारणा थी उसे पूरा किया जाएगा। लेकिन संशोधनों में एक ऐसा ऐसा संशोधन आया है जिसमें लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ कराने की बात है। तो राज्यसभा और राज्य कई राज्यों में जो विधान परिषद हैं उसके लिए क्या होगा। इसके साथ साथ दो तरह की व्यवस्था हमारे यहाँ है, एक जो कि केंद्रीय चुनाव आयोग चुनाव कराता है और दूसरा राज्य चुनाव आयोग चुनाव कराता है। इन दोनों परिस्थितियों में सेपरेशन करने की बात भी की गई थी और दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाने की भी बात की गई थी। इसके साथ साथ वोटर लिस्ट में भी बहुत संशोधन करना पड़ेगा, इस बात को लेकर के भी चर्चाएं हुई थी। अब ऐसी स्थिति में जो हमारे पास संशोधन की बातें आ रही हैं उसमें एक साथ लोकसभा और विधानसभा भंग करने की भी बात सामने आएगी और इसके लिए संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। संविधान के अनुच्छेद बेरासी ए में प्रावधान है, उस प्रावधान को बदलना पड़ेगा और उसके बदलाव के बिना यह संभव नहीं है कि देश भर में एक साथ सभी लोकसभा और विधानसभाओं को भंग करके चुनाव कराने की प्रक्रिया की जाए। इसके अलावे तिरासी दो जो लोकसभा के लिए है उसमें भी संशोधन करना पड़ेगा, यानी कि हमारे संविधान में संशोधन करना पड़ेगा, वरना ये संभव नहीं होगा। इसके अलावा 50 प्रतिशत एक सबसे महत्वपूर्ण बात जो है, अभी वर्तमान में जो स्थिति है कि लगभग आधे आधे राज्यों पर भाजपा और गैर भाजपाई दलों का कब्जा है, अधिकांश राज्यों पर गैर भाजपाई दलों का कब्जा है और ऐसी स्थिति में कम से कम 50 प्रतिशत 28 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को अगर मिला दिया जाए तो उसमें भारतीय जनता पार्टी को इस एक देश और एक चुनाव को लागू करने के लिए 50 प्रतिशत राज्यों का समर्थन चाहिए।
अगर ये समर्थन मिलता है तभी ये संशोधन पास किया जा सकेगा और इस पर अमल भी किया जा सकता है, क्योंकि इसके बाद ही संविधान में संशोधन किए जाएंगे। ऐसी स्थिति में क्या आपको लगता है कि चंद्रबाबू नायडू, जो कि पूर्ण बहुमत में अपने दम पर अपने राज्य आंध्र प्रदेश में सरकार चला रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार के पास ऑप्शन बहुत सारे हैं, ममता बनर्जी अपने दम पर सरकार चला रही हैं, इसके अलावे कई राज्यों में कांग्रेस की सरकारें हैं, क्या वो चाहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी का ये एजेंडा पास हो जाए? कभी नहीं चाहेंगे। और दूसरी तरफ जब वोटिंग की बात आएगी तो आप समझ सकते हैं कि सदन में क्या होगा। वोटिंग की बात आए और कहीं ना कहीं अगर नीतीश और नायडू वोटिंग में खेला कर गए तो नरेंद्र मोदी की कुर्सी फंस जाएगी। ऐसी स्थिति में बहुत फूक फूक करके कदम रखना होगा और इस संशोधन को करने के लिए संविधान में बड़े बदलाव की जरूरत होगी। कैसे इसको किया जाएगा ये भी एक बड़ी बात है, जबकि राज्य चुनाव आयोग और केंद्रीय चुनाव आयोग दोनों बैठ करके मंत्रणा करेंगे और एक राय बनाई जाएगी, क्योंकि विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा के चुनाव, विधान परिषद के चुनाव केंद्रीय चुनाव आयोग कराने कराती है, उसके साथ साथ पंचायतों का चुनाव राज्य चुनाव आयोग कराता है। ऐसी स्थिति में ये सभी चीज़ें बदलने की जरूरत पड़ेगी और इसके साथ साथ संविधान में संशोधन करना होगा। केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली, चंडीगढ़, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, ये सब जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, इनमें भी कई तरह की जो कानूनी अड़चने हैं वह वो आएंगी। दिल्ली सरकार अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे, केंद्र शासित प्रदेश अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ, इसमें भी मामूली बदलाव की जरूरत महसूस की जाएगी। और आपको बता दें कि ये संशोधन जरूरी होंगे। इन सभी बातों को लेकर के जो वर्तमान परिस्थिति बनी है वो साफ-साफ बता रही है कि कहीं ना कहीं जो स्थिति पैदा हुई है उसमें वर्तमान में नीतीश कुमार और नायडू अगर ममता बनर्जी के साथ उनकी मंत्रणा हो चुकी है तो भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़ी मुश्किल घड़ी है। और ऐसी स्थिति में न चाहते हुए भी जब बिल लाया जाएगा, भले ही संशोधन के साथ लाया जाए, अगर बिल पास होता है तो बहुत अच्छा, अगर नहीं पास होता है, सदन में रखा जाता है और वोटिंग की नौबत आती है, तो ये मान के चलिए कि नरेंद्र मोदी की कुर्सी फंस सकती है, क्योंकि नीतीश कुमार और नायडू पर अभी भरोसा करना थोड़ा जल्दबाजी होगी। क्या कुछ निकल के सामने आता है, इन दोनों से मंत्रणा होती है कि नहीं होती है, भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी इन दोनों को अपने हिसाब से ढाल सकते हैं, समझा सकते हैं या नहीं, ये बहुत बड़ा मुद्दा है। और इसीलिए हम आपको बता रहे हैं कि मुद्दा काफ़ी गर्मा गया है। एक तरफ नीतीश का गुस्सा, दूसरी तरफ चंद्रबाबू नायडू का बदला, जो कि दोनों ही चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से उनके साथ व्यवहार किया है उसका बदला लेने का मौका है तो वो पीछे नहीं हट सकते हैं। भारतीय जनता पार्टी भी इस बात को अच्छी तरह से समझती है। ऐसे में दोनों ही तरफ आप समझ लीजिएगा कि आग बराबर है।
कभी भी कुछ बड़ी लपटें उठ सकती हैं। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। खबरों पर हमारी नज़र बनी हुई है, आपकी नज़र Bharat Live पे होनी चाहिए, क्योंकि जो अच्छी और सच्ची और भीतर से निकाल करके लाने वाली खबरें हैं वो इसी चैनल पर आपको मिलेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।